हलो दोस्तों मैं उमा संकर आपको अपना चैनल ट्रिकी बैविस्कुपता में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मैं जैक बोर्ड परिक्षा दूहजार चोविस का 12th कलास के हिस्टरी का एमस्यू क्योचन का बहुत ही संपुर्ण एमस्यू क्योचन का उतर सहित संग्रा लेकर आया हूँ जो आपको फाइनल एक्जाम 2024 के लिए महत्यपून है आज मैं आप लोग को एक ऐसा वीडियो लेकर आया हूँ जिसे देखकर आप फाइनल एक्जाम में तो हलका मचा दोंगे दोस्तों इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा अगर आप इस चैनल पर नहीं होंगे तो मेरे चैनल को अपनी कोमल हाथों से सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तो में सेर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों तो चलिए दोस्तों आज मैं आप लोग को अनतिम परहार इतिहास पर अनेक में एक हिस्टरी इतिहास का संपूर्ण MCU क्यूचन संग्रा लेकर आया हूँ एक ही वीडियो में प्रोटल क्यूचन को मैंने MCU क्यूचन जो चेप्टर वा का MCU क्यूचन में तहलका मचा देंगे अर्था 40 नंबर का क्यूचन इस वीडियो से आने वाला है इसलिए आप इसे भूतिक गहन माध्यम से देखे और अपने नोटबुक में इसे जरूर से जरूर लिखे तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं संपूर्ण चैप्टर व देखेंगे हमारा पहला चैप्टर से MCU क्यूचन है पहला क्यूचन हमारा यहां कह रहा है भारती पुरा तत्व का पिता की से कहा जाता है तिसका राइट एंसर आपका हो जाएगा ओप्शन नंबर A कनिंधम को कहा जाता है इसके बाद अगला क्यूचन देखते हैं इसके बाद अगला क्यूचन हम लोग देखते हैं हड़ापा सब्याता के किस नगर में दुर्ग दिवार से घीरा हुआ नहीं मिला है तिसका राइट एंसर हो जाएगा ओप्शन नंबर C लोथल इसके बाद अगला क्यूचन है सिंधु घाटी सब्याता में विशाल असनान इसके बाद अगला क्यूचन हम लोग देखते हैं तो क्यूचन हमारा है सिंधु घाटी सब्याता में सेल्फ उत्पादन का एक परमुह केंद्र था तो कौन सा था तिसका राइट एंसर हो जाएगा ओप्शन नंबर D चहन दूदुडो इसके बाद अगला क्यूचन है मेसो किस सब्याता के लिए किया गया है तिसका राइट एंसर हो जाएगा ओप्शन नंबर A हडपा सब्याता के लिए इसके बाद अगला क्यूचन है लोथल कहां इस्तीत है तिसका राइट एंसर हो जाएगा ये गुजरात में इसके बाद अगला क्यूचन हडापा किस नदी के किनारे इस्तीत है तिसका राइट एंसर हो जाएगा ये रावी नदी के किनारे इसके बाद हम लोग अगला क्यूशन देखते हैं सिंधु घाटी के निवासियों को सोना कहां से प्राप्त हुआ था तिसका राइट एंसर हो जायेगा ओप्शन नमबर सी करनाटक से इसके बाद अगला क्यूशन हडापा सब्याता में बंद्रगाह का परमान कहां से मिला था तिसका राइट एंसर हो जायेगा ओप्शन नमबर ए लोथल से इसके बाद अगला क्यूशन है हडापा सब्याता का किस देश के साथ बैपारिक सम्बन नहीं थे तिसका right answer हो जाएगा option number D, चीन से नहीं थे, बाकी सब से थे इसके बाद अगला question देखते हैं, जूते हुए खेत का परमान कहां से मिला था तिसका right answer हो जाएगा option number C, काली बंगा से इसके बाद अगला question है, हडापा वासियों को large worth money कहां से प्राप्त हुआ था तिसका right answer हो जाएगा option number C, सुर्थ घई से इसके बाद अगला question है, छेत्रफल के अनुसार सिन्थु घाटी सबयता का सबसे बड़ा नगर कौन सा है तिसका right answer हो जाएगा, option number B, महन जोदरो, महन जोदरो का अर्थ मिर्तकों का टीला होता है इसके बाद अगला question है, हडापा सबयता की लिपी के मुखे भी से स्ताएं क्या थी तिसका right answer था, option number A, यह दाएं से बाएं की ओर लिखी जाती थी इस तरह से मैंने आप लोग को chapter 1 का MCU question दे दिया हूँ, अब हम लोग चलते हैं chapter 2 में अगला question कह रहा है, अशोक के अभी लेख को सरव पर्थम किसने पढ़ा, तिसका right answer हो जाएगा option number C, प्रिंसेप ने पढ़ा था इसके बाद अगला question है, अभी लेखों में देव नाम प्रियदर सी किस राजा को कहा गया है, तिसका right answer हो जाएगा option number A, अशोक को अगला question हम लोग देखते हैं, वर्द और जयन ग्रंथों में कितने महाजनपद हुआ करते थे, तिसका right answer हो जाएगा option number D, सुलद महाजनपद हुआ करते थे मगद महाजनपद की प्रारंभिक रजधानी कहा थी, तिसका right answer option number A हो जाएगा राजगीर, जिसको हम लोग राजगीर कहते हैं, उसके बाद पाकली फुत्र हुआ था, इसके बाद पठना हो गया है अगला question है, इंडिका किसकी रचना है, तिसका right answer हो जाएगा option number A, मेगा इस्तनीज का इसके बाद अगला question है, दूतिये नगरी करन के नगरों को क्या कहा जाता था तिसका right answer हो जाएगा, option number C अगला question हमारा कह रहा है, समुद्र बुप्त की पर्याग प्रस्तिती किसकी रचना है, तिसका right answer हो जाएगा option number A, हरिसेन का, इसके बाद अगला question है भारत का निफोलियन किस सासक को कहा जाता है, तिसका right answer हो जाएगा option number C, चन्रगुप्त का को, इसके बाद अगला question है, हर्स्वधन के राज कभी कौन थे तिसका right answer हो जाएगा, option number A, वान भाट, इसके बाद अगला question है अशोक के ध्हम की लिपी क्या थी, तिनकी ध्हम की लिपी क्या थी, इनका ध्हम की लिपी ब्राहमनी थी option number C, इसके बाद अगला question है, फूट डाल कर विजय प्राप्त करने का कारेश और पर्थम किस सासक ने किया था, तिसका right answer हो जाएगा, option number A, आजाद सत्रुने इसके बाद अगला question है, किसके अभिलेख में भूमी दान का उलेख मिलता है, तिसका right answer हो जाएगा, option number C, पर्भावती गुप्त के अगला question है, प्राचिन भारत में अभिलेख की सुरुवात की सासक ने किया था, तिसका right answer हो जाएगा, option number B, असोक ने इसके बाद अगला question है, मुद्रा राक्षस किसकी रचना है, तिसका right answer हो जाएगा, option number C, बिसाकादत इसके बाद अगला question हम लोग देखते हैं, अपने स्वेम के खर्चे से सुदर्शन जहील की मरमत किसने करवाई, तिसका right answer हो जाएगा, option number B, रुद्रदामन ने करवाई थी इस तरह से मैंने आपको chapter 2 का MCU question बताया हूँ, अब चलते हैं लोग, MCU question, chapter number 3 का, chapter 3 का question number 1 देखते हैं, संस्क्रित, ग्रंथों में कुल सर्द का पर्योग किसके लिए किया गई थी, तिसका right answer हो जाएगा, option number A, परिवार के लिए, इसके बाद अगला question है, महा भारत की रचना किसने की थी, तिसका right answer हो जाएगा, ब्यद वियास, option number B, इसके बाद अगला question है, महा भारत का युद कुरुछेत्र में कितने दिनों तक चला, तिसका right answer हो जाएगा, option number D, 18 दिनों तक चला था, इसके बाद अगला question है, महा भारत कालिन सामाज का सोरूफ कैसा था, तिसका right ताद्मक था इसके बाद अगला क्यूशन देखते हैं अगला क्यूशन हिसने कर रहा है मनुस्पिति में कितने परकार की बिवाए का उमेख है तिसका राई टेंसर हो जागा option number A आछ परकार के इसके बाद अगला question है दुल्योध्वन की माग कौन थि तिसका राई टेंसर हो जागा option number A गणधारी इसके बाद अगला question देखते है अगला question है मानों के संपुन जीवन को कितने भागों में बाटा गया है तिसका राइट टेंसर हो जगा Option No. B 4 भागों में इसके बाद अगला क्यूचन है महाभारत की राचना किस भाषा में हुई है तिसका राइट टेंसर हो जगा Option No. A संस्कृत भाषा में इसके बाद अगला क्यूचन है फुरानों की संप्या कितनी है तिसका राइट टेंसर हो जगा Option No. B 18 इसके बाद अगला क्यूचन है महाभारत का फार्सी अनवाद का नाम क्या है क्यूचन है महाभारत का फार्सी अनवाद का नाम क्या है तिसका राइट एंसर हो जाएगा option number A राजयन नामा इसके बाद अगला क्यूशन हम लोग देखते हैं अगला क्यूशन करा है मृच्छक कोटिकॉम के लेखक का क्या नाम है तिसका राइट एंसर हो जाएगा option number A सुद्रक इस तरह से मैंने आपको चैप्टर तीन का एंसरी क्यूशन बताया अब हम लोग चैप्टर नमबर चार में चलते हैं क्यूशन नमबर फर्स्ट है सांची मद परदेश के किस जीले में इस्तित है तिसका राइट एंसर हो जाएगा option number A option number B राइ राइसेन इसके बाद अगला क्यूशन है महात्मा भूध का जनम कहा हुआ था तिसका राइट एंसर हो जाएगा option number A लुविन में जिसकी जो नेपाल में है इसके बाद अगला क्यूशन देखते है महात्मा भूध को ज्यान की प्राप्टी कहा हुए थी इसका राइट एंसर हो जाएगा option number D बौध गाया में इसके बाद अगला क्यूशन है इस तो किस धर्म से संबंधित है तिसका राइट एंसर हो जाएगा option number B बौध धर्म से इसके बाद अगला क्यूशन हम लोग देखते है अगला क्यूशन है भी स्वामी का जो नम कहां हुआ था इसका राइट एंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर सी बैसाली में जिसको कुंड गराम भी कहा जाता है इसके बाद अगला क्यूशन है सेतामबर यह दिजंबर का समबन किस धर्म से है इसका राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन नमबर डी जबकि जैन धर्म से अलवार और नयवार है इसके बाद अगला क्यूशन हम लोग देखते हैं क्यूशन है जैन धर्म के 24 में तिर्थांकर कौन थे तिसका राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन नमबर सी महाबीर स्वामी इसके बाद अगला क्यूशन है महात्मा भूध ने अपना पर्थम उप्देश कहां दिया था तिसका राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन नमबर डी सारनाथ में इसके बाद अगला क्यूशन है महात्मा भूध के बच्वन का क्या नाम था तिसका राइट टेंसर हो जाएगा option number B सिधार्थ इसके बाद अगला क्यूशन देखते हैं बीर सेव इसको लिंग आयत आंदोलन के जनक कौन थे तिसका राइट टेंसर हो जाएगा option number C वासा पन्ना बन्ना इसके बाद अगला क्यूशन है महाविर्स्वामी के बच्पन का क्या नाम था तिहां पर इसका राइट टेंसर हो जाएगा option number B वर्धमान इसके बाद अगला क्यूशन महाविर्स्वामी ने पार्षवनाथ के सिधान्तों में कौन सा नया सिधान्त जोड़ा था तिहसका राइट टेंसर हो जाएगा option number D ब्रहमचारिय इसके बाद अगला क्यूशन प्रतम बहुत संगती के सासक के काल में हुआ था तिहसका राइट टेंसर हो जाएगा option number A आजाद सत्रू इसके बाद अगला क्यूशन निमन में से गूतम भूद के सिसे कौन थे तिहसका राइट टेंसर हो जाएगा option number D इसका option number D हो जाएगा इन में से सभी सभी थे इसके बाद अगला क्यूशन है पुरानों की संख्या कितनी थी क्यूशन है पुरानों की संख्या कितनी थी तिसका राइट टेंसर हो जाएगा 18 अफ्शन नमबर B इसके बाद अगला क्योंचन है ही नियान फुष्ट के किस भासा में लिखी गई थी तिसका राइट टेंसर हो जाएगा पाली भासा में अप्शन नमबर 3 अगला क्योंचन है तिर्थिये बहुत संगती का आयोजन कहां हुआ था तिसका राइट एंसर हो जाएगा option number B पातली फूत्र में इसके बाद अगला क्यूचन है त्री पिटक संहिता किस धर्म से संबंधित है तिसका राइट एंसर हो जाएगा option number B बहुत हर्म से इसके बाद अगला क्यूचन है महाभी स्वामी की मिर्तु कहां हुई थी तिसका राइट टेंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर सी पावापूरी में इसके बाद अगला क्यूचन है किसके साशनकाल में बौध हर्म का विभाजन हीनियान और महायान संप्रादायों में हुआ फोर्तक का एम सी यू किवशन दिया हूं यह वीडियो बहुत ही लोंग हो जा रहा था इसलिए इसका मैंने एक पार्ट बना दिया हूं और नेक्स्ट नेक्स्ट पार्ट टू वीडियो बहुत ही जल्दी लाऊंगा आई वोप यह वीडियो गर अच्छा लागा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा और जितना हुशा के दोस्तों में सेर करना नहीं भूलेंगे फिर मिलेंगे ने वीडियो से साथ ताफ ताफ के जाहिंद बेस्ट आफ लग